हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये घटना चक्र साइंस का डिस्कशन है। हम लोग बायोलॉजी को DISCUSS करें। बायोलॉजी में हमारा टॉपिक चल रहा है वर्गिकी। इससे पहले वाले सेशन में प्रश्न संख्या 53 तक ऑलरेडी हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था। आज का जो सेशन है 54 नंबर प्रश्न से स्टार्ट करेंगे। डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 54 नंबर, व्हाइट लेग हार्न किसका एक किस्म है? व्हाइट लेग हार्न एक किस्म है कुकुटों की, याद रखिएगा कुकुट यानी C option. White legged horn कुकुटों की एक किस्म है, एक आ, मतलब कि एक वर्ग है। 55 है, टीक और माइट वास्तव में क्या होते हैं? टीक और माइट वास्तव में होते हैं, क्या होते हैं? तो टीक और माइट वास्तव में ये मकड़ी वंशी होते हैं, मकड़ी के वर्ग के होते हैं, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। टीक तथा माइट वास्तव में मकड़ी वंशी होते हैं जो कि एराइनी गण के अंतर्गत आते हैं। किस गण के अंतर्गत, किस कुल के अंतर्गत? तो एराइनी गण के अंतर्गत। इसके उपांग संधि युक्त होते हैं। इनका शरीर द्विपार्श्वीय एवं त्रिस्तरीय होता है। अधिकांश टिक कशेरुकी जीवों के बाह्य परजीवी होते हैं, जबकि माइटस परजीवी तथा स्वतंत्र जीवी होते हैं। 56 है, दीमक को यह भी कहते हैं। दीमक को और क्या कहते हैं बताइए? दीमक को यह भी कहते हैं। दीमक को किस नाम से जाना जाता है? तो याद रखिएगा सही जवाब है श्वेत चींटी। दीमक को श्वेत चींटी भी कहते हैं, व्हाइट एंट भी कहते हैं। देखिए दीमक को व्हाइट एंट्स भी कहा जाता है, श्वेत चींटी भी कहा जाता है। यह कीट वर्ग प्राणी है जो आर्थ्रोपोडा संघ के अंतर्गत आता है। जुगनू होता है, जुगनू क्या होता है? 57 नंबर प्रश्न जो है पूछा गया है कि जुगनू जो होता है वो क्या होता है? तो जुगनू एक कीट है, बी ऑप्शन इसका सही जवाब है। जुगनू या घतोत कीटों का एक परिवार है, इनके पंख होते हैं। ये जीव दीप्ति उत्पन्न करने यानी प्रकाश उत्पन्न करने वाले अपने संगी को आकृष्ट करते हैं या दूसरे जानवरों का शिकार करने के लिए इसका उपयोग करते हैं। वैज्ञानिकों ने यह सिद्ध किया है कि जुगनू की चमक ल्यूसीफेरेस नामक एंजाइम के कारण होती है। किस एंजाइम के कारण? तो ल्यूसीफेरेस नामक एंजाइम के कारण। महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। 58 है, एक परजीवी पर दूसरे परजीवी के आश्रित रहने को क्या कहते हैं? एक परजीवी पर दूसरे परजीवी के आश्रित रहने को क्या कहते हैं या डिपेंड रहने को क्या कहते हैं?
तो सही जवाब है, याद रखिएगा, उपपरजीविता कहते हैं। एक परजीवी जब दूसरे परजीवी पर डिपेंड रहते हैं या डिपेंड होते हैं, निर्भर रहते हैं, तो इनको उपपरजीविता कहते हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न। अच्छा, इसके बारे में एक दो पॉइंट है, DISCUSS कर लेते हैं। देखिए, एक परजीवी पर दूसरे परजीवी के आश्रित रहने को उपपरजीविता कहते हैं। दूसरा परजीवी पहले परजीवी से अपना भोजन प्राप्त करता है। 59 है, निम्नलिखित में कौन सा कीट नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा कीट नहीं है? तो सही जवाब है मकड़ी, बी ऑप्शन। मकड़ी वर्ग, जो मकड़ी वर्ग है एरैकनिडा, याद रखिएगा मकड़ी वर्ग एरैकनिडा तथा क्रम एरैनी का एक जंतु है जो कि उदर के पश्च भाग में स्थित ग्रंथियों के स्राव से जाला बनाती है। तो उदर के पश्च यानी पीछे के भाग में स्थित ग्रंथियों के स्राव से जाल बनाती है। सभी मकड़ियां परभक्षी होती हैं। अन्य विकल्प के जंतु कीट वर्ग के अंतर्गत आते हैं। इनमें तीन जोड़ी यानी छह पाद छह लेग्स पाए जाते हैं, जो सभी कीटों का विशिष्ट गुण है। मकड़ी कीट वर्ग के अंतर्गत नहीं आती क्योंकि इनके आठ पाद या आठ पैर पाए जाते हैं। सिक्सटी नंबर है, मकड़ी कीट से भिन्न होती है क्योंकि मकड़ी में कितने पाद पाए जाते हैं या कितने लेग्स पाए जाते हैं, मकड़ी के कितने पैर होते हैं? तो याद रखिएगा मकड़ी में आठ पैर पाए जाते हैं, आठ टांगे होती हैं, यानी बी ऑप्शन। सिक्सटी वन है, निम्नलिखित में कौन कीट नहीं है? निम्नलिखित में कौन कीट नहीं है? तो सही जवाब है मकड़ी। मकड़ी कीट के वर्ग में नहीं आती है। सिक्सटी टू है, मकड़ियों के द्वारा उत्पादित रेशम क्या कहलाता है? मकड़ियों के द्वारा उत्पादित रेशम कहलाता है, मकड़ियों के द्वारा उत्पादित रेशम गोसामर रेशम कहलाता है, गोसामर, यानी बी ऑप्शन सही जवाब है। देखिए, रेशम प्रोटीन निर्मित फाइबर होता है। मधुमक्खियां, तितली, मकड़ियां इसका उत्पादन करती हैं। मकड़ियों के द्वारा उत्पादित रेशम को गोसामर रेशम कहा जाता है। ठीक है, रेशम के अन्य प्रकार हैं मलबरी रेशम, टसर रेशम, ईरी रेशम और मूंगा रेशम आदि। सिक्सटी थ्री है, रेशम का कीड़ा अपने जीवन चक्र के किस चरण में वाणिज्यिक तंतु पैदा करता है? फाइबर ऑफ कॉमर्स पैदा करता है। रेशम का कीड़ा अपने जीवन चक्र के किस चरण में वाणिज्यिक तंतु पैदा करता है?
तो याद रखिएगा इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, कोशित। ठीक है, कोशित इसका सही जवाब हो जाएगा। रेशम का कीड़ा कोशित अवस्था में वाणिज्यिक तंतु को उत्पन्न करता है। लार्वा चक्र के बाद तैयार प्यूपा के बचाव के लिए यह अपनी लार ग्रंथियों के द्वारा स्रावित पदार्थ से खोल कोया तैयार करता है, जिससे रेशम की प्राप्ति की जाती है। रेशम का उपयोग वस्त्र उद्योग में किया जाता है। 64 है, रेशम कीट जिन पर पनपता है वे हैं। रेशम कीट किन पर पनपते हैं या किन पर अपना विकास करते हैं? तो याद रखिएगा रेशम कीट जिन पर पनपते हैं वे है सहतूत की पत्तियां, यानी डी ऑप्शन। रेशम कीट कीट वर्ग का प्राणी है, यह सहतूत के पत्तों पर पनपता है। 65 है, निम्नलिखित में से कौन एक कीट के शरीर से निकला स्राव है? यानी कीट के शरीर से निकलने वाला जो स्राव है वो कौन सा है? तो याद रखिएगा कीट के शरीर से निकलने वाला जो स्राव है वो लाख है। ठीक है, सी ऑप्शन लाख। देखिए लाख को लाख के कीट से प्राप्त किया जाता है। इसका स्रावण सुर्ख रंग के मादा कीट करती हैं, जिनका उपयोग वार्निश, पॉलिश, चपड़ा, मोहरी लाख इत्यादि निर्माण में होता है। 66 है, निम्नलिखित में कौन कीटों से प्राप्त नहीं होता है? चार ऑप्शन दिए गए, ऑप्शन को देखिए और बताइए कि इनमें से कौन कीटों से प्राप्त नहीं किया जाता है। तो याद रखिएगा मोती को, जो मोती होता है कीटों से प्राप्त नहीं होता है, डी ऑप्शन इसका सही जवाब है। रेशम के कीट से रेशम की प्राप्ति होती है। रेशम का कीट सहतूत के पत्तों पर पनपता है। लाख कैरिया लैका एवं लैसिफर लैका नामक कीट के द्वारा प्राप्त होता है। मधुमक्खियां सामाजिक कीट हैं जो फूलों से मकरंद इकट्ठा करके शहद का निर्माण करती हैं। मोती वस्तुतः जो है मोलस्का संघ के जीव पिंक्टैडा या पर्ल ओइस्टर के द्वारा प्राप्त किया जाता है। 67 निम्नलिखित में से किस जीव का रक्त या ब्लड सफेद होता है? बताइए, निम्नलिखित में से किस जीव का रक्त या ब्लड सफेद होता है, व्हाइट होता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत बार पूछा गया है। इसका सही जवाब हो जाएगा तिलचट्टा। तिलचट्टा का जो ब्लड होता है व्हाइट होता है। देखिए ऑक्सीजन के लिए हीमोग्लोबिन का प्रयोग न करने के कारण तिलचट्टे का खून का रंग लाल नहीं बल्कि रंगहीन होता है। कॉकरोच के रक्त के द्वारा ऑक्सीजन का परिवहन नहीं किया जाता और इसका रंग भी लाल नहीं होता। इसमें हीमोग्लोबिन उपस्थित नहीं होता है, इसीलिए इसके ब्लड का रंग लाल नहीं होता है। तो एक बात स्पष्ट है कि हीमोग्लोबिन के कारण ही खून का जो रंग होता है वो लाल होता है। कॉकरोच के शरीर के प्रत्येक खंड में स्थित ट्यूब की एक प्राण ट्यूब की एक प्रणाली के माध्यम से कोशिकाओं तक जो है सीधे ऑक्सीजन पहुंचती है। इनका रक्त रंगहीन या सफेद रंग का होता है। 68 है, लाल रक्त कणिका विहीन जंतु है। लाल रक्त कणिका विहीन जंतु है। तो देखिए केचुआ, लाल रक्त कणिका विहीन जो जंतु है वह है केचुआ, बी ऑप्शन। केचुओं में लाल रक्त कणिकाओं का अभाव होता है। 69 है, अधिकांश कीट श्वसन कैसे करते हैं? अधिकांश कीट श्वसन कैसे करते हैं? तो सही जवाब है वातक तंत्र से, डी ऑप्शन, वातक तंत्र। सभी कीटों में श्वसन की क्रियाएं होती हैं, जिसके दौरान वे ऑक्सीजन को शरीर के अंदर ग्रहण करके कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं। इनमें श्वसन के लिए वायु नलियों का या ट्रैकी का जाल बिछा रहता है, जिसे वातक तंत्र कहा जाता है। यह तंत्र बाहरी वायु को ग्रहण करके शरीर के प्रत्येक कोशिकाओं तक पहुंचाने में सहायक होता है। प्रश्न संख्या 70, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है फीता कृमि उभयलिंगी है। दूसरा गोल कृमि के अलग अलग मतलब कि लिंग होते हैं। फाइलेरिया सूत्र कृमि से होता है। चौथा गिनी कृमि एनेलिड है। इनमें से कौन कौन सा कथन जो है सही है? तो देखिए चौथा छोड़कर गिनी क्रीम एनेलिड है, इसको छोड़कर पहला दूसरा तीसरा जो मतलब कि स्टेटमेंट है बिल्कुल सही है। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। देखिए कथन जो फोर है वो सही नहीं है। क्यों? क्योंकि गिनी कृमि एक सूत्र कृमि है। क्या है? सूत्र कृमि, जिसका जंतु वैज्ञानिक नाम ड्रैकनकुलस मिंडे मेडिनेंसिस है। क्या है इसका वैज्ञानिक जो सूत्र कृमि है इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? ड्रेकन ड्रैकनकुलस मेडिनेंसिस। यह मनुष्य तथा कुछ दूसरे अस्त, स्तनियों का परजीवी या पैरासाइट जंतु है, जिसके संक्रमण से शरीर में दमा, उल्टी, खुजलाहट, इओसिनोफिलिया इत्यादि के लक्षण प्रकट होते हैं। ये सब शरीर में इस परजीवी के विषैले पदार्थ के प्रभाव के कारण उत्पन्न होते हैं। 71 है, निम्नलिखित में से कौन से जीव अपर अपरदहारी यानी डेट्रा डेट्राइटिवोर, निम्नलिखित में से कौन सा जीव अपरदहारी या डेट्राइटिवोर है? पहला केचुआ, दूसरा है जेलीफिश, तीसरा है मिलीपीड, चौथा है सी हॉर्स यानी समुद्री घोड़ा, चौथा पांचवा है वुड लाइस यानी कास्ट, क्या है? कास्ट युका। तो इनमें से कौन सा जो जीव है अपरदहारी या डेट्राइटिवोर है?
तो सही जवाब हो जाएगा, याद रखिएगा, इसमें जो डेट्राइटियोर है वो कौन कौन सा है? पहला पहला केचुआ, तीसरा मिलीपीड और पहला, तीसरा और पांचवा कास्ट यूका, यानी पहला, तीसरा, पांचवा, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, डेट्राइटियोर्स या अपरदहारी हेट्रोट्रॉफ है। डेट्राइटियोर्स हेट्रोट्रॉफ है जो अपना पोषण अपरद, मृत या सड़े गले पौधों व जानवरों को खाकर प्राप्त करते हैं। प्रश्नगत विकल्पों में केचुआ, कास्ट, युका एवं सहस्त्रपादी अपरदहारी हैं। 72 है, निम्नलिखित में से कौन सा जीव निस्यंदक भोजी या फिल्टर फीडर है? कौन सा जीव निस्यंदक भोजी या फिल्टर फीडर है? तो सही जवाब है सीप आयस्टर, यानी सी ऑप्शन। इसके बारे में थोड़ा बहुत डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, निस्यंदक भोजी या फिल्टर फीडर ऐसे जीव होते हैं जो जल में निलंबित पोषक पदार्थों को अपने शरीर के विशेष फिल्टरिंग संरचना से जल सहित प्रवाहित करते हुए प्राप्त करते हैं। उल्लेखनीय है कि सीप निस्यंदक भोजी जीव का प्रमुख उदाहरण है। 73 निम्नलिखित में से किस ग्रुप के जंतु प्राय रात्रिचर होते हैं? निम्नलिखित में से किस ग्रुप के जंतु प्राय रात्रिचर होते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा, बताइए, मच्छर, चमगादड़ और उल्लू, यानी बी ऑप्शन। ठीक है, इनके बारे में अगर बात करें तो रात्रिचर जंतु वे जंतु होते हैं जो एक दिन में आराम करते हैं, किंतु जो क्या करते हैं, ये दिन में आराम करते हैं और रात्रि में ये एक्टिव रहते हैं अपने शिकार के लिए, भोजन के लिए। इन जंतुओं में प्रायः श्रवण और सूंघने की अत्यधिक क्षमता होती है एवं दृष्टि क्षमता विशेष अनुकूलित होती है। मच्छर, चमगादड़, उल्लू, कीवी इत्यादि जंतु जो है ये रात्रिचर होते हैं, रात्रि में ये ज्यादा एक्टिव रहते हैं। 74 निम्नलिखित में से किसका मस्तिष्क उसके शरीर के अनुपात में सबसे बड़ा होता है? किसका मस्तिष्क उसके शरीर के अनुपात में सबसे बड़ा होता है? तो सही जवाब है चींटी, ऑप्शन ए। दिए गए विकल्पों में से चींटी का जो मस्तिष्क होता है उसके शरीर के अनुपात में सबसे बड़ा होता है। 75 जब चींटियां काटती हैं तो वे अंतःक्षेपित करती हैं। जब चींटियां काटती हैं तो किसका अंतःक्षेपित करती हैं?
याद रखिएगा, फॉर्मिक अम्ल का, जिससे जलन पैदा होता है, सी ऑप्शन इसका सही जवाब है। चींटियों के काटने जाने पर शरीर में फॉर्मिक अम्ल का अंतःक्षेपण होता है, जिसके परिणाम स्वरूप शरीर में दर्द या चुनचुनाहट का आभास होता है। फॉर्मिक अम्ल एक कार्बनिक यौगिक है जो कि कार्बोक्सिलिक श्रेणी का यह प्रथम सदस्य है, जिसका दैनिक उपयोग जीवाणुनाशी के रूप में रबर के व्यवसाय तथा फलों के रसों को सुरक्षित रखने में किया जाता है। 76 है, निम्नलिखित में से किस एक जीव की कुछ प्रजातियां कवकों के कृषकों के रूप में जानी जाती है? निम्नलिखित में से किस एक जीव की कुछ प्रजातियां कवकों के कृषकों के रूप में जानी जाती है? तो सही जवाब है ऑप्शन ए, चींटी। देखिए, प्रश्नगत विकल्पों में से चींटियों को कवकों के कृषक के रूप में जाना जाता है। चींटियों एवं कुछ कवकों के मध्य अन्योन्याश्रिता का संबंध होता है। लीफ कटर प्रजाति की चींटियां इस संबंध का महत्वपूर्ण उदाहरण है। चींटियों के अतिरिक्त, चींटियों के अलावे या अतिरिक्त कुछ दीमकों की प्रजातियां भी कवकों के साथ ऐसे ही क्रियाएं प्रदर्शित करती हैं। 77 मच्छरों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मच्छरों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, वे मच्छर जो होते हैं केवल नर रक्त चूसते हैं। दूसरा कथन है, केवल मादा रक्त, रक्त चूसती हैं, ब्लड चूसती हैं। तीसरा, मादा पौधों का रस चूसती है। मादा की अपेक्षा नर के डैने बड़े होते हैं। पांचवा, नर की अपेक्षा मादा के डैने बड़े होते हैं। यानी मच्छर के बारे में कुछ स्टेटमेंट है, इनमें कौन कौन सा स्टेटमेंट सही है आप बताइए। तो देखिए, इसमें केवल दूसरा और पांचवा स्टेटमेंट सही है। केवल मादा रक्त चूसती हैं, जो मादा मच्छर होती हैं ये ब्लड को चूसती हैं, और नर के अपेक्षा मादा के जो डैने होते हैं वो बड़े होते हैं। दूसरा और पांचवा स्टेटमेंट सही है, यानी डी ऑप्शन। केवल मादा मच्छर ही गर्म रुधिर वाले कशेरुकियों, पंछियों और स्तनियों की रुधिर जो है या ब्लड जो है चूसती हैं और बाह्य परजीवी के रूप में होती हैं। नर मच्छर रुधिर नहीं चूसते यानी ब्लड नहीं चूसते, और ये अपना पोषण जो है फल फूलों के रस से करते हैं। कभी-कभी मादाएं भी फल फूलों का रस चूसती हैं। मादा मच्छर सामान्यतः नर मच्छर से बड़े होते हैं, ठीक है, इसीलिए डी इसका सही जवाब हो जाएगा। डी उत्तर, जो डी विकल्प है सही उत्तर है। 78 है, निम्नलिखित में से कौन से प्राणी अपनी आंत्र में जल का संग्रह कर लेते हैं? कौन से प्राणी अपनी आंत्र में जल का संग्रह कर लेते हैं?
सही जवाब है ऊँट, बी ऑप्शन। ऊँट को रेगिस्तान का जहाज़ कहा गया है क्योंकि इनका शरीर पूर्णतः जो है मरुस्थल के प्रति अनुकूलित होता है। इनके पैर गदीदार होते हैं, पैर का जो तलवा होता है गदीदार होता है। श्वसन की लय अति धीमी होती है तथा ये एक बार में अत्यधिक जल को पीकर जल का संग्रह अपनी आंत्र में कर लेते हैं, जिससे कई दिनों तक उन्हें जल की आवश्यकता नहीं होती है। 79 निम्नलिखित में से कौन सा जानवर बिना पानी पिए सबसे लंबी अवधि तक रह सकता है? वह कौन सा जानवर है जो मतलब कि बिना पानी पिए सबसे ज़्यादा समय तक रह सकता है? यह प्रश्न बहुत बार पूछा गया है, याद रखिएगा। सही जवाब है, बताइए, कमेंट कीजिए। तो इसका सही जवाब है कंगारू चूहा। कंगारू चूहा बिना पानी पिए काफ़ी लंबे समय तक जो है रह सकता है। देखिए, अगर बात करें तो कंगारू चूहा या कंगारू रैट बिना पानी पिए सबसे लंबी अवधि तक जीवित रह सकता है, जिसके कारण प्रायः जो है ठोस मूत्र उत्सर्जित करता है। उसमें यह अनुकूलता उसके उत्सर्जन तंत्र के विशेष संरचना व कार्य प्रणाली के कारण होती है। प्रश्न संख्या 80, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर ठोस मूत्र उत्सर्जित करता है? कौन सा जानवर ठोस मूत्र उत्सर्जित करता है? तो आपको मालूम है, सही जवाब है कंगारू चूहा। कंगारू चूहा बिना पानी पिए सबसे लंबी अवधि तक जीवित रह सकता है, जिसके कारण यह प्रायः ठोस मूत्र उत्सर्जित करता है। उसमें यह अनुकूलता उसके उत्सर्जन तंत्र यानी किडनी की विशेष संरचना और कार्य प्रणाली के कारण होती है। 81 है, निम्नलिखित में से किस एक प्रकार के जीव में वह घटना पाई जाती है जिसमें मादा मैथुनोपरांत नर को मार देती है? किस प्रकार के जीव में वह घटना पाई जाती है जिसमें मादा मैथुनोपरांत नर को मार देती है? सही जवाब है मकड़ी यानी सी ऑप्शन। मकड़ी की अधिकांश प्रजातियों में मादा मैथुनोपरांत नर को जो है मार देती हैं। जंतु वैज्ञानिक माइकल रॉबर्ट्स के अनुसार प्रायः कमज़ोर और सुस्त नर मादाओं के द्वारा मारकर भक्षण कर लिए जाते हैं। मज़बूत मकड़ी नर बच निकलते हैं और पुनः समागम करते हैं। 82 है, किंग कोबरा एकमात्र ऐसा सर्प है जो अपना घोंसला बनाता है। वह अपना घोंसला क्यों बनाता है? किंग कोबरा एकमात्र ऐसा सर्प है जो अपना घोंसला बनाता है। वह अपना घोंसला क्यों बनाता है बताइए।
वह अपना घोंसला इसलिए बनाता है, किस लिए? देखिए, यह अंड प्रजक सर्प है। यह अंड प्रजक अंडा देने वाला सर्प है जो घोंसले में अंडा देता है और अंडों से बच्चे निकलने तक घोंसले की पहरेदारी करता है। किंग कोबरा एक अंड प्रजक या अंडा देने वाला सर्प है जो घोंसले में अंडा देता है और अंडा से बच्चा निकलने तक अपने घोंसलों की रखवाली करता है, पहरेदारी करता है। 83 है, घोंसला बनाने वाला एकमात्र सर्प कौन सा है? घोंसला बनाने वाला एकमात्र जो सर्प है, स्नेक है, वो कौन सा है? तो किंग कोबरा, बी ऑप्शन। देखिए, किंग कोबरा एक अंडयुज सर्प है जो कि घोंसले का निर्माण करता है। मादा उसमें लगभग 20 से 40 अंडे देती है। इस सर्प में पैतृक संरक्षण प्रवृत्ति पाई जाती है। यह विशेष सर्प अत्यधिक गुस्सैले प्रकृति का होता है तथा इसका विष मात्र में अधिक होने के कारण प्राणघातक होता है। तो विष, जो विष मात्रा में ये इसके विष काफी मात्रा में उत्पन्न होते हैं जो कि प्राणघातक होता है। कोबरा सर्प का विष होता है, कोबरा सर्प का जो विष होता है बताइए किसमें होता है? तंत्रिका विषी, रुधिर विषी या दोनों? तो अगर बात करें तो कोबरा सर्प का जो विष होता है वो तंत्रिका विषी होता है, यानी ऑप्शन ए। कोबरा सर्प का मुख्यतः तंत्रिका विषी होता है। जो कोबरा सर्प होता है इसका जो विष होता, विष होता है तंत्रिका विषी होता है, जो तंत्रिका ऊतकों को यह प्रभावित करता है। यानी जो कोबरा सर्प का जो विष है तंत्रिका तंत्र को काफी प्रभावित करता है, इसीलिए इसमें कार्डियोटॉक्सिक तथा कुछ अन्य यौगिक भी होते हैं। टॉक्सिक मुख्यतः प्रोटीन और पॉलीपेप्टाइड होते हैं। 85 निम्नलिखित में से किस एक सर्प का भोज मुख्य रूप से अन्य सर्प हैं? किस एक सर्प का मुख्य भोजन अन्य सर्प होते हैं? तो किंग कोबरा का। किंग कोबरा का भोजन मुख्य रूप से अन्य सर्प होते हैं, अन्य सांप होते हैं। देखिए, किंग कोबरा अपनी तीक्ष्ण दृष्टि, तीक्ष्ण दृष्टि से या तेज दृष्टि से अपने शिकार को दूर से ही खोज लेने में सक्षम होता है। 86 है, निम्नलिखित में से कौन सा सांप जहरीला नहीं है? कौन सा सांप जहरीला नहीं है? तो इसका सही जवाब है अजगर। अजगर जहरीला सांप नहीं होता है। यदि सांप के निचली या उदर सतह पर छोटे-छोटे शल्क पाए जाते हैं तो वे विषहीन होते हैं। उदर शल्क पतले किंतु पूरी चौड़ाई तक फैले न हो तब इस अवस्था में भी सर्प विषहीन होते हैं, जैसे अजगर। सर्पों की विष ग्रंथियां किसकी समांग हैं? सर्पों की विष ग्रंथियां किसकी समांग हैं? तो याद रखिएगा सही जवाब है कशेरुकी प्राणियों की लार ग्रंथियां, यानी इसका सही जवाब है डी ऑप्शन।
सर्पों की विष ग्रंथियां कशेरुकी प्राणियों की लार ग्रंथियों के समान होती हैं। सांप का विष वास्तव में उसकी लार का ही परिष्कृत रूप है। 88 सांप के जहरीले विष दंत होते हैं जो रूपांतरित रूप है। सांप के जहरीले विष दंत होते हैं जो रूपांतरित रूप है किसका? तो याद रखिएगा जंभिका दंत के। किसके रूपांतरित रूप हैं? तो जंभिका दंत के। विषैले सांपों में ऊपरी जबड़े की मैक्सिली हड्डियों के एक से तीन जोड़ी प्राय जो है बड़े व पीछे की ओर मुड़े विष दंत से मुखाग्रास, मुख्य ग्रासन गुहिका में उभरे रहते हैं। यह मैक्सिलरी दंत या जंभिका दंत ऊपरी जबड़े में ही स्थित विष ग्रंथियों से संबंधित होते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न है 89 निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, समुद्री कच्छपों की कुछ प्रजातियां शाक भक्षी होती हैं, क्या यह सही है? दूसरा, मछली की कुछ, मछली की कुछ प्रजातियां शाक भक्षी होती हैं। तीसरा, समुद्री स्तनपाइयों की कुछ जातियां शाक भक्षी होती हैं। चौथा, सांपों की कुछ जातियां सजीव प्रजनक होती हैं। इनमें से कौन कौन सा कथन सत्य है? तो इनमें जो कथन सत्य है, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, चारों कथन सत्य है। डी ऑप्शन। समुद्री कच्छपों में कुछ प्रजातियां वैसे हैं जैसे कि सेलोनिया मियाडिस, ये शाकाहारी होते हैं जो शैवाल और समुद्री घासों को खाती हैं। इसी तरह मछली की कुछ प्रजातियां भी शाकाहारी होती हैं, जैसे सर्जन फिश, पैरेट फिश आदि। कुछ समुद्री स्तनपायी, कुछ समुद्री स्तनपायी, स्तनपायी समुद्री गाय और डुगोंग जो है ये आदि सभी शाकाहारी होते हैं। साथ ही सांपों की कुछ प्रजातियां भी हैं, जैसे ग्रीन एनाकोंडा, बोआ कंस्ट्रक्टर्स बच्चे को जन्म देते हैं, जबकि अधिकांश सांप अंडे देते हैं। चारों कथन सत्य है। प्रश्न संख्या 90, डॉग्स एक शाकाहारी जानवर है। कुत्ता जो है एक शाकाहारी जानवर है, सही है या गलत है? तो कुत्ता सर्वाहारी है, यानी मांसाहारी और शाकाहारी दोनों है, याद रखिएगा। तो इसका स्टेटमेंट सही नहीं है। 91 है, कीट भक्षी पौधे मिट्टी में किसकी कमी से उगते हैं? कीट भक्षी पौधे जो होते हैं मिट्टी में किसके कमी से उगते हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण ये प्रश्न है, काफी ये प्रश्न मतलब कि पूछा जा चुका है, काफी बार पूछा गया है। तो नाइट्रोजन के कमी से, मिट्टी में नाइट्रोजन के कमी से कीट भक्षी पौधे उगते हैं, यानी सी ऑप्शन इसका सही जवाब है। कीट भक्षी पौधे ऐसे मिट्टी में उगते हैं जहां नाइट्रोजन की कमी होती है। ये कीटों का भक्षण करके अपने नाइट्रोजन के जरूरतों को पूरा करते हैं। 92 निम्नलिखित में से कौन सा एक कीटा कीटाहारी पादप है या कीटहारी पादप है?
निम्नलिखित में से कौन एक कीटाहारी पादप है? कीट को खाने वाला पौधा है, बताइए। तो घटपर्णी याद रखिएगा, बी ऑप्शन। देखिए पीचर प्लांट या घटपर्णी पौधा जो है यह शिकार पकड़ने की अपनी बनावट के कारण मांसभक्षी पौधे के रूप में जाना जाता है। घटपर्णी पौधों में फंसे कीट उसमें एकत्रित विषैले द्रव से मर जाते हैं। 93 घटपर्णी या पीचर प्लांट के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक घट में रूपांतरित होता है? घटपर्णी के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक घट में रूपांतरित होता है? घट में रूपांतरित होता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा पत्ता, बी ऑप्शन, जो इसकी लीफ होती है ये घट में रूपांतरित होता है। पीचर प्लांट मांसाहारी कीट भक्षी पौधे होते हैं जो अल्प खनिज या अम्लीय मृदा में उगते हैं, जहां पर नाइट्रोजन की कमी होती है। नाइट्रोजन के कमी को पूरा करने के लिए ये कीटों को अपना आहार बनाते हैं। इन पौधों की पत्तियों के पर्ण फलक कलश या सुराही के भांति विकसित होते हैं, जिसमें पाचक एंजाइम्स पाए जाते हैं। जैसे ही कोई कीट पत्तियों के अंदर प्रविष्ट होता है तो वैसे ही कलश के ढक्कन द्वारा ढक लिया जाता है और पाचक एंजाइमों के द्वारा नाइट्रोजन का पाचन घट पर्ण के द्वारा कर लिया जाता है। 94 निम्नलिखित में से कौन सही रूप से सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सही रूप से सुमेलित नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा घटपर्णी का जो सुमेल दिया गया है परजीवी आवृत बीजी से दिया गया, जो कि सही सुमेलित नहीं है। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। इसके बारे में थोड़ा बहुत DISCUSS कर लेते हैं। घटपर्णी या नेपेंथिस का पौधा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा अपना भोजन बनाने में सक्षम होता है। यह प्रायः ऐसे स्थान पर उगता है जहां की मृदा में नाइट्रोजन की कमी होती है, जिसकी पूर्ति वह कीटों को पचाकर करता है। इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में बचे हुए प्रश्नों को कवर करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप ज्वाइन कीजिए। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।